Hello friends, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ दो अमेजिंग रेसिपी जिसमें आज हम बनाने वाले हैं chicken curry और साथ में हम बनाएंगे चना दाल का पुलाव। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। जब इसे बना करके आप ट्राई करेंगे ना, आपको बहुत ही पसंद आएगी और आपकी फैमिली को भी। तो बनाकर इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे आधा के जी चिकन लिया। चिकन अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग। और चिकन की मैंने यहाँ पे मीडियम पीसेस में कट कर लिया है। चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया है। चलिए अब बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है। इसमें हम ऐड कर लेंगे ऑयल। तो यहाँ पे सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ मैं। आप अपने मनपसंद कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद होगा, जो आप खाते होंगे। इसमें हम खड़े मसाले ऐड कर लेंगे। तो एक जावित्री, तीन छोटी इलायची, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज़पत्ता लिया है। खड़े मसालों को हम ऑयल में ऐड कर लेंगे और इसे हम हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। इसका फ्लेवर ऑयल में आ जाएगा। उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने इसे रोस्ट कर लिया है और अब इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। तो प्याज मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके लिया है, स्लाइसेस में काट करके। और प्याज को डाल करके हमें प्याज को जो है सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में प्याज जो है वो हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। उसके बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे अदरक लहसुन क्रश किया हुआ। तो इमाम दस्ते में मैंने इसे क्रश करके ले लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं आप, लेकिन क्रश किया हुआ अदरक लहसुन का टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आता है। और साथ में तीन से चार हरी मिर्च भी ऐड कर लेंगे। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, जितना आपको तीखा पसंद होगा। और प्याज को हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है। तो आप देख सकते हैं प्याज जो है वो हल्की सी सॉफ्ट हो गई है, हल्की गुलाबी सी कलर आ गई है। तो अब इसमें हम चिकन ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चिकन लिया है, जैसे कि मैंने आपको बताया। और चिकन डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन को हमें हाई फ्लेम में भुनना है और तब तक भुनना है जब तक कि चिकन का जो मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ये हल्का हल्का सा मॉइस्चर रिलीज़ करने लगा है अपना। तो इसे हम अच्छे से मिला देंगे और थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम में ऐसे ही छोड़ेंगे। तो इसी तरह से हमें बीच बीच में इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद इसका सारा मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो गया। हाई फ्लेम मैंने इसे भून लिया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे हम टमाटर। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को स्लाइसेस में काट करके ऐड किया है। साथ में नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी देर के लिए इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि ये टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर जब सॉफ्ट हो जाएगी उसके बाद इसमें हम मसाले शामिल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी देर के लिए अच्छे से भून लिया है। अब मसाले शामिल कर लेते हैं। तो सबसे पहले चिकन मसाला ऐड कर लेंगे एक छोटा पैकेट। तो यहाँ पे मतलब एक टेबलस्पून इसमें चिकन मसाला ऐड कर लेंगे। साथ में ऐड कर लेंगे धनिया का पाउडर एक छोटा चम्मच। एक छोटा चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे। हल्दी का पाउडर आधा चम्मच ऐड कर लेंगे और भुना हुआ जीरा का पाउडर एक चम्मच ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे और एक मिनट के लिए हम मसालों को भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैंने इसे अच्छे से भून लिया है और अब इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो पानी यहाँ पे आधा गिलास ऐड करेंगे और पानी डाल करके अच्छे से मिला लेते हैं।
तो यहाँ पे अच्छे से मिला लिया है मैंने। अब इसे हम कवर करके चिकन को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो अब इसे हम कवर कर देंगे और कवर करके मीडियम फ्लेम में इसे हमें अच्छे से पकाना है। तो थोड़ी देर के बाद यहाँ पे चेक कर लेते हैं इसे। तो आप देख सकते हैं बीच में मैंने इसे एक बार चेक कर लिया है तो पानी अभी भी बहुत सारा है और इसे हमें तब तक भून लेना है जब तक ये जो पानी दिख रहा है ना ख़त्म नहीं हो जाए। चिकन जो है वो गलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, पाँच से छः मिनट में ये चिकन जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है और चिकन बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है और मसाले भी बहुत अच्छे से भुन गई है। तो अब यहाँ पे ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर लेंगे। तो ग्रेवी आपको जितना रखना होगा उसी के हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा, जितना भी रखना होगा। मैं यहाँ पे आधा गिलास ऐड कर रही हूँ और पानी डालने के बाद अब इसमें ऐड कर लेंगे हरा धनिया। तो बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, साथ में ऐड कर लेंगे गरम मसाला। तो आधा छोटे चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम में इसे पाँच से छः मिनट के लिए उबलने देंगे। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम में मैंने इसे पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दिया था। अच्छे से उबाल आ गई है ग्रेवी में। गैस को अब बंद कर लेंगे और ये सर्व करने के लिए रेडी हो गई है। बहुत ही टेस्टी ये हमारी chicken curry बनकर तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो बनाकर आप ट्राई कीजिएगा इस तरह से। ग्रेवी देखिए कितना परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए गैस को यहाँ पे बंद कर लेते हैं, उसके बाद इसे हम सर्व कर लेंगे। तो इसे बना कर के आप रोटी, पराठे, पूरी, pulao किसी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। आज मैंने इसे pulao के साथ में सर्व किया, वो भी चना दाल का pulao जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त है और इस रेसिपी को आप सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग सा टेस्ट है, तो बनाकर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब बनाते हैं चना दाल का pulao. तो इसे बनाने के लिए हम एक बर्तन में ऐड कर लेंगे ऑयल। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर लिया है। इसमें हम प्याज ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने स्लाइसेस में काट लिया है। तो आधे प्याज को हम ऐड करेंगे, आधे प्याज को हम रख लेंगे और प्याज को हम ना हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे। तो गैस का फ्लेम एकदम हाई में रखेंगे और हाई फ्लेम में इसे हम फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ये बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो इसे अब हम निकाल लेंगे। हाई फ्लेम में प्याज को फ्राई करने से प्याज जो है वो जल्दी से फ्राई हो जाएगी। तो सभी प्याज को मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। इसे हम लास्ट में यूज़ करेंगे pulao में। तो इसे अब हम रख देते हैं साइड पे और सेम ऑयल में हम ऐड कर लेंगे खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में मैंने यहाँ पे ज़ीरा लिया आधा चम्मच, तीन से चार मैंने छोटी इलायची लिया है, तीन से चार लौंग लिया है, एक बड़ी इलायची लिया है, थोड़े से जावित्री लिए हैं मैंने, दो मैंने यहाँ पे छोटा टुकड़ा जो है वो दालचीनी का लिया है, एक बादियान का फूल या फिर चक्र फूल जो बोलते हैं वो लिया है मैंने और दो तेज़पत्ता लिया है। इसे डाल लेंगे। उसके बाद इसे हमें ऑयल में डाल करके थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद इसमें हम काजू ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे आठ से दस काजू लिया है मैंने। काजू को डाल करके इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे ऑयल में। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर लेंगे और हरी मिर्च। तो ये बाकी के बचे हुए प्याज और साथ में तीन से चार हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज और हरी मिर्च को डाल करके हमें अच्छे से भून लेना है। प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक कि प्याज जो है वो हल्के से सॉफ्ट नहीं हो जाए और हल्का सा गुलाबी सा कलर ना आ जाए प्याज में। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद ये प्याज जो है वो सॉफ्ट हो गई है और हल्की सी गुलाबी सी कलर आ गई है। तो अब इसमें हम चना दाल ऐड कर लेंगे। तो यहाँ हम चना दाल ऐड करेंगे। तो चना दाल यहाँ पे आधा कप लिया है, आधा कप चना दाल भिगोया हुआ चना दाल है। चना दाल को आप सात से आठ घंटे पहले ही भिगो करके यूज़ करें तो ये बहुत अच्छे से भीगे हुए हैं। अगर कभी आप चना दाल भिगोना भूल जाए तो आप इसे गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। और चना दाल को हम डाल करके अच्छे से भून लेंगे प्याज के साथ में ही। इस तरह से चना दाल का पुलाव जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और chicken curry के साथ में बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो गरम मसाला ऐड किया है आधा चम्मच, आधा छोटा चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है, साथ में नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें मसाले बहुत ही कम जाते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है ये। तो थोड़ी देर के लिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे चावल ऐड कर लेंगे। तो चावल देखिए मैंने इस तरह से छोटे दाने वाले चावल लिए हैं। चावल आप अपने हिसाब से कोई भी चावल ले सकते हैं। चावल को अच्छे से वॉश करके दस मिनट के लिए भिगने के लिए रख दें। तो चावल यहाँ पे मैं दो कप यूज़ कर रही हूँ और चावल डाल करके अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। चावल को भुनने से थोड़ा पुलाव में जो है वो सौंधा सा टेस्ट आता है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे अच्छे से मिला लेंगे इसे, थोड़ी देर के लिए अच्छे से भून लेंगे चावल को। जब चावल अच्छे से भुन जाएगी उसके बाद इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ हम चावल दो कप ऐड किए हैं तो उसी के हिसाब से चार कप पानी ऐड करेंगे। पानी को हल्का गर्म करके ऐड करें, इससे टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहता है। तो यहाँ पे हल्का गर्म पानी ऐड किया है मैंने चार कप और पानी डाल करके अच्छे से मिला लेंगे। नमक वगैरह चेक करना तो आप इसी वक्त चेक कर सकते हैं और इसे हम कवर करके पकने देंगे। बीच में हम यहाँ इसे एक बार चेक भी कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक रही है हमारी पुलाव। तो यहाँ पे मैं एक बार चेक कर लेती हूँ, अच्छे से इस तरह से हल्के हाथों से मिला देंगे, उसके बाद वापस से कवर कर देंगे और कवर करके इसे हमें पंद्रह मिनट के लिए पका लेना है। पंद्रह मिनट में ये पुलाव जो है बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं इसका सारा पानी ख़त्म हो गया है और ये चावल भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो मैं आपको यहाँ पे चेक करके भी दिखा दूँगी कि चावल जो है वो कितने अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं। तो यहाँ हल्के हाथों से इसे मिलाना है, ज़्यादा नहीं, नहीं तो ये चावल जो है वो टूट सकते हैं। तो अब यहाँ पे चेक करके दिखाती हूँ, ये देख सकते हैं चावल बहुत अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं। पंद्रह मिनट में चावल बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। तो यहाँ पे आपको चावल थोड़ा चिपचिपा सा लग रहा होगा, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो इसके दाने अलग-अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पे दो मिनट के लिए इसे हम कवर कर देंगे, उसके बाद इसे हम सर्व कर लेंगे।
तो देखिए मैंने इसे सर्व कर लिया है। फ्राई किए हुए प्याज को ऊपर से थोड़ा सा डाल दिया है और इस तरह से हमारा चना दाल का पुलाव बनकर तैयार हो गया है। साथ में मैंने chicken curry बनाया है, इसके साथ में दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो बनाकर ट्राई कीजिए, आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। तो उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे ऐसी और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। Bye bye and take care.